तो फिर से स्वागत है आप दर्सकों का आपके अपने यूट्यूब चैनल CWEH Online Study Support में मैं हूं राहुल कुमार जो कि आप लोग के लिए लाता हूं बहुत सारे educational वीडियो अस्टडी materials तो इस वीडियो में मैंने बात किया है section C और section D का साइन्स पेपर जो 13 मार्च 2019 यानि की आज हुआ है cbse class 10 के लिए उसमें section C और section D के total set 1, set 2, set 3 के जितने भी numericals पूछे गए हैं सारे numericals का मैंने यहां पर विस्तार से हल किया है ताकि आप सब यह students को मैं सहायता परदान कर सकूँ यदि आप हमारे चैनल पर नए है यह हमेशा हमारे चैनल को विजिट करते हैं बट अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो जाए रेड बटन दबाईए वीडियो के नीचे और बगल में बेल आइकन भी दवाईए और सामिल हो जाए हमारे साथ एजुकेशन के इस क्रांती में चलिए तो सुरू करते हैं आज का यह वीडियो तो यहां पर हमारे यहां पसे question है तू identical resistance तू identical resistance तू आइडेंटिकल रजिस्टेंस आफ 12 मैं बता देना चांथ हो यह कोशन तीनो सेट में था तू इदेन्टिकल रेजिस्टेंस आफ 12 ओम इचार कनेक्टे इन बैटरी ऑफ त्री वोल्त कैलकुलेट दे रेशियो ऑफ पावर कंजुमड बा वो यह 3V का तो मैं आपको बता देना चाता हूँ for minimum resistance, resistances को हमको connect करना पड़ेगा parallel combination में, तो parallel combination में जो equivalence resistance है, उसके लिए मैंने यहाँ पर निकाल लिया है, finally, equivalence resistance का formula लगा के, यहाँ पर मैंने दोनों resistances 12 warm और 12 warm को connect करके 6 warm यहाँ पर कर लिया है इसके बात फिर power का formula लगाया, power P is equal to B square बट्टा R, ऐसे P से मैंने R P यानि parallel combination को यहाँ पर सोचित किया है, तो यहाँ पर जो P का value है, वो पूरा calculation करने के बाद हमारा 3 by 2 आ रहा है, 3 square बाई, जो हमारा यहाँ पर final resistance है 6 ohm, तो यहाँ पर 9 by 6 watt, इसको काटके 3 by 2 watt यहाँ पर आ गया है, अब मैं आपको बताने नहीं चाहता हूं, maximum resistance के लिए हम रिजिटेंस को combine करेंगे in parallel combination, और parallel combination में combine करने के बाद जो final resistance है, उसका value हमारा यहाँ पर 24 ohm आएगा और उसके बाद फिर हम सकेंड टाइम में ratio क्या है, तो दोनों का जब ratio P का value और P का value उपर नीचे करके जब ratio करते हैं, तो जो हमारा ratio आता है, वो आता है 4 ratio 1, अगर आपको आपका भी answer आ गया हो 4 ratio 1, तो आपको marks मिलेगा, और अगर आपको solution में किसी तरह के तरूटी लगती हो, तो आप comment box में हमारे साथ आ सकते हैं, मैं वहाँ पर rectify करूँगा, चलिया, यह next question क्यों चलते हैं, तो जो हमारा question है, वो इस तरह का है, तो इसी में और करके हमारा question है, यहाँ पर write the relation between resistance and electrical resistivity of the material of a conductor, मतलब यहाँ पर R और row, यानि row यानि resistivity के वीच relation यहाँ पर लिखने का रहा था, और फिर उसी से हमको SI unit derive करने का रहा था, चलिए तो इसको derive करते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि question में length और cross section area दिया हुआ था, उसके बाद resistance मैंने R माल लिया, उसके बाद फिर R और row यानि की resistivity के वीच relation लिखना था, तो relation होता है, R is equal to row into L बटा A, अब इसी relation से हमको SI unit derive करना था, तो यहाँ पर मैंने SI unit लिखा, और उसके बाद derive करने के लिए row का SI unit मैंने R के तरफ A को बेज दिया और L चला गया बटा में, यानि row is equal to R into A by L, फिर इसका SI unit निकालने के लिए हमने, यहाँ पर formula लगाया, SI unit of row is equal to SI unit of R into SI unit of A by SI unit of L, तो R कर SI unit ohm, A cross section area, area का SI unit meter square, और length का SI unit meter, तो यहाँ पर यह दोनों कट होगे, और जो हमारा final resistance बचा ohm meter, तो अगर आपका भी answer ohm meter आया हो, तो बिल्कुल सही है, और आपको marks मिलेगा, चाहिए आप किसी भी process से इसको बनाए हो, चले next question क्यों चलते हैं, इसी में आप देख सकते है, question number B है, यहाँ पे नीचे, और इसमें length दिया हुआ है, resistance दिया हुआ है, cross section area दिया हु जाके मैंने row is equal to r into ayl हाँ पर put कर दिया, और जैसे ही मैंने calculation किया है, हाँ पर मेरा value आया है, वो आया है 16 to 10 to the power minus 7 ohm meter, अगर आपको वीडियो fast लगे तो आप रोक के हाँ पर calculation देख सकते हैं, अगर आपने इतना लिखा है, या फिर इसका 0 हटा के 6 to 10 to the power minus 6 ohm meter कर दिया है, सबसे पहले तो आपका least count पूछ रहा था, फिर reading पूछ रहा था, और उसके बाद फिर resistance देके i पूछ रहा था, चलिए तो ये तीनों set में था बहुत important question है, इसका जो सबसे first question है, least count, least count का formula होता है range, ये total इसका final range है, बटा number of divisions तो 5, 5, 5, 5, 5, या number of divisions जो है, जो 20 है, और इ इसका जो list count है, वो आएगा 0.15 volt, okay, 0.15 volt इसका आएगा 0.15 volt ये formula है list count का, अब reading क्या है, तो आप देख सकते हैं, 10 division का reading है, वो है 1.5, तो एक division का reading, 0.15, और इसे दरह से 2 division का जब हम reading लिखते हैं, तो हमारा आएगा 0.3, तो final reading क्या हो गया, तो 15, 1.5 यहाँ, और 3 reading, 0.3 इ 1.8 volts जो हमारा है, वो final reading है, उसके बाद फिर resistance दिया हुआ है, और I पूछ रहा है, तो 20 is equal to IR का formula है, हाँ पर हम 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 स्लाव से लगाएंगे, और I को मैंने हाँ पर calculate कर लिया है, 0.09 ampere, आपको वीडियो अगर fast लग रही है, तो आप रोक के इसको देख सकते हैं, तो यह 3-4 इसे numericals थे, जो तीनों के तीनों सेट में equal थे, एक और numerical यहाँ पर मैंने solve करके रखा है, लेकिन यह numerical सेट 1 का है, और इसी तरह से जो optics के तीनों numericals थे, तीनों सेट में वो different different थे, तो आपको अगर वो चाहिए, तीनों numerical तो आप comment box में आ सकते हैं, और हमारे वीडियो को बह इस वीडियो के साथ,